दोस्तो आज दो कोमिक्स हम पढ़ेंगे उसका नाम है राम रें मोर जल उठा आकास। यह राम रें कोमिक्स है तो पर देंच को। जल उठा आकास। पर तिस एक करोड़ों परकासवरथ की दूरी पर आकास उपत्र किनारे पर पलूटीबनाम गेंग विशाल करें। सपने को साखार करने के लिए उसने अपने मामत्री सेनपती और परमुक्स लाकारों की मीटिंग बुलाई मैं चाहता हूंगी समस्त बर्मांड पर मेरे हुकुमत हो बर्मांड गार्मानों मेरे इसारे पर सिर जुकाए आप लोग बताई मेरा यह सपना किस तरह पूरा हो सकता बर्मांड गे सभी गरों को जीतने के बाद यह आपका सपना पूरा हो सकता सम्राट लेकिन सम्राट यह एकाम इतना असान नहीं है हमें इसके लिए लंबी चोड़ी प्लानिंग बनानी पड़ेगी युद की जबर्दस्त तयारिया करनी पड़ेगी तो बनाए प्लानिंग कि जे युद की तयारिया मैं जल जल अपने सपने को साकार होते वे देखना चाता हूं ठीक अम आज से ही तयारिया शुरू कर देते हैं तभी मामंत्री अपने सथान से उठ़डा हूआ अगर आ गया होता मैं कुछ कहूँ संुराट कहिए मामंत्री मार्कोस आप क्या कहना चाते हैं सम्राट आप जो सपना देख रहे हैं वे पहले भी के सक्ति साली सम्राट देख चुके हैं पर राज तक कोई भी पूरे बर्मान पर विजय पाने में सपन नहीं हो सकाए क्यों सपन नहीं हो सके वे लोग जुरूर उन लोग ने कुछ गल्तिया की होगी जी आउन सपने सपने आपको सबसे ज़्यादा सक्ति साली समझने की गल्ति की थी इसलिए वे सब नस्टोगे और वहीं गल्तिया आप भी करने जा रहे हैं मामंति मार्कोस आपकी बातों से कदरी की बुआ रही है क्या मैं यह समझू कि आप मुझे बैबित करने की कोशिश कर रहे हैं आप मुझे गल्ट समझे नहीं सम्राठ मैं हमेशा आपका वफादार रहाँ मैंने हमेशा आपका बला सोचा है आगे भी आपकी फाइदे की बात ही सोचूँगा फिर कोई उची चला देने की बजाई आप मुझे निराश क्यों कर रहे हैं मेरा इरादा आपको निराश या बैवित करने का नहीं था सम्राठ मैं तो यह चाताओं कि आप वह गल्ती अर्गिज नहीं करें जो दूसरे सम्राठ कर चुके हैं तो पहले नहीं बुझा कर आप साब साब बताईए कि उन लोगों ने क्या गल्तिया की थी उन सब ने अपने आपको सक्तिसाली और दूसरों को कमजोर समझने की कल्ति की थी सम्राठ जब कि असलियत यह है कि संपुन बर्मान बादूर और सक्तिसाली लोगों से बरा पड़ा है अगर आप समस्त बर्मान का इत्यास उठा कर देखें तो आपको पता से लेगा है जब भी किसी सक्तिसाली सम्राठ ने बर्मान जीतने की कोशिस की तब तब देवी देताओ कि सक्तिसे कोई ने कोई बादूर इंसान उसकी राह का काटा बन गया इसलिए मैं चाता हूँ कि आप पहले उन लोगों को खतम करें जो आपके सपने को चकना सूर कर सकते हैं इसके बाद ये अपना भियान शुरू करें बात तो आपकी ठीक है पर ऐसे लोगों का पता कैसे चलेगा जो बविसे में मेरी राह का काटा बन सकते हैं आपके इस सव दवाड का जवोब सूपर कंपूटर दे सकता सुम्राण में हम सब कंपूटर में चलते हैं अचलिये कंपूटर रूम में снपर बन मानको जीतने का बियान शुरू करने जा रहा हूं तुम मुझे ऑशी लोगों के नाम व्यपसों के लिस्ट बना कर दो जो मेरे जान में के काम जिन लोगों के का नाम मैंने आपको दिये हैं यह सब संपुर बर्माण के सक्ति शालियों और खत्रनाक इंशान है इन मेंसे अरेक इंशान के इलाब के वियान को चोपट कर सकता है हुम इन सब लोगों को किस तरह खत्म किया जा सकता है सूपर कम्पूटर इन्हें खत्म करने का सबसे अच्छा और आसान रास्ता यह है कि इन्हें आपस में लड़ा दिया जाई गुड आडिया आपसमें लड़कर इन लोगों की संक्या और सक्ति दोनों ही कम हो जाएंगी और जो बागी बचेंगे उन्हेम आसानी से खतम कर देंगे लेकिन समराट सोचने वाली बात तो यह कि इन लोगों को आपसमें लड़ाय कैसे जाए मेरे दिमाग में एक प्लान है समराट अगर आप क्या गया हो तो कहूं जरूर बताए तो सुनिये मेरा प्लान ही है कि वेरी गुड आप और उसने अपना सारा प्लान बता दिया वेरी गुड आपका प्लान तो बहुत श्यांदार है सुक्रिया समराट लेकिन इसमें कोई सकनी सम्राट की इनका प्लान अच्छा है लेकिन इसमें खत्रा है कैसा खत्रा अगर किसी त्रहुन लोगों को हमारे प्लान का पता चल गया तो वैसे मिलकर हमारे गरे को तबाह कर सकते हैं पहली बाद तो ऐसा कुछ नहीं होगा और अगर हुआ भी तो मैंसे किसी खत्रे से निपटने के लिए पहले से त्यार रहेंगे क्यों से नपती जी अब ठीक है रहें समराट मामती मिश्टर सकाफा के पलान पर फोरन काम शुरू किया जाए ठीक है समराट उसी दिन दिन पलूटो गरह के एरिट ट्रेक से आठ तेज रफ्तार यानों ने उडान बरी उन मेंसे एक पर्थी को और मुड़ गया तथा नया यान अलग-अलग गरह की और चल दिये पर्थी को और मुड़ने वाला यान कुछ गंटों पसात पर्थी के करीब जा पूंचा पर्थी तो बहुत बड़ी है नंबर वन इतने बड़ी पर्थी पर हम राम और रहिम को कहां तलास करेंगे इस बारे में हमें कंट्रोल रूम से बात करनी पड़ेगी नंबर वन ने फोरन कंट्रोल रूम से संपर्ख स्थाबित किया एलो एलो नंबर वन कॉलिंग और येस कंट्रोल और प्रेटिंग स्पिकिंग और को नंबर वन क्या बात है हम पर्थी एकरी पहुंच गया है लेकिन पर्थी बहुत बड़ी है बिना सही पते है के राम रहि तक पहुंचना सम्भ हुए थोड़ा इन चार क्रों हम सूपर कम्पूटर से पूछ कर बताते हैं थोड़ी देर बाद हेलो नमबर वन पुर्थी वर बारत नाम का एक देश है राम नेम उसकी राजदानी में रहते हैं बस सूपर कम्पूटर इतना ही पता जानता है ठीक हम इ मंदल में प्रेश कर गया यान का टेंपरिसर बढ़ रहा है कोर्ड किड्ने की पावर और बढ़ाव वरना मारे यान जलकर राख हो जाएगा गबराव मत मैं वहीं कर रहा हूं खता टल गया टेंपरिसर अपने लेवल पर आ गयर रहा है थोड़ी देर बाद इस समयम भारत क की राजदान के उपर उड़ रहे हैं अब बताओ राम रहीम तक कैसे पहुंचा जाए यहां के रेडियो परसान को बीच में ब्रेक करके राम रहीम के नाम संदेश बेजा जाए इस तरह उनका पता लग जाएगा गुड आडिया मैं रेडियो स्टेशन की फ्रिक्वेंसी ब्रेक करता हूं तुम संदेश परसारिद करो ओके यहां से निकलने वाली चुम्बगे किनों ने रेडियो स्टेशन से निकलने वाली रेडियो लहरों को जाम कर दिया उदर अपने फ्लैट में राम और रहिम डांस कर रहे थे आए मैं डिस्को डांसर जिन्दगी मेरा गाना मैं किसी का दिवाना यह डांस भी कितनी अच्छी चीज है हमारे पूरे सरीकेट चिखाशी कर सरत हो जाती है इसलिए तो मैं रोज एक गंटा डांस करता हूं राम के माता प्यार कुछ दिनों के लिए बार गय हूए थे इसलिए राम रहिम पूरे तरह जात थे और अपने तरीके से छे दिन बिता रहे थे और जुम और नाचो गरर मैं रे रेडियो को क्या हो गया कम बक्तों ने चे खासी गाने का सित्यानास कर दिया ठरो मैं इसे बंद इके देता हूं तभी मैं प्लूटर गर्या का संदेश वाकूं रेडियो परसाण में रुकावर डालने के लिए अमें खेदे मैं राम और रहिम के लिए अपने सम्राट करूपा का एक संदेश देकर आया हूं यह सब क्या है राम? खामोश रह संदेश सुनने दो अगर राम और रहिम हमारा संदेश सुन रहे हो तो अपने घर के उपर लाल कपड़ा लगाते हम उनके पास पहुंच जाएंगे यह संदेश बार बार परसारित होने लगा मैं फलूटो गरैका मामला समझ में आया लगता कुछ गैरा चक्कर है लेकिन जब तक संदेश मांक यहां आकर संदेश नहीं सुनाएगा तब तक मामला समझ में आने वाला नहीं है इसका मतलब लाल कपड़ा लगाया जाए तभी टेलीफोन की गंटी बज उठी टिन टिन तुम जाकर कपड़ा लगाओ मैं देखता हूँ कि किसका फोन है हेलो राम स्पिकिंग मैं प्रोफेसर पर बाकर बोल रहा हूँ बेटे तुम ने रेडियो संदेश सुना जिन आज संदेश सुनकर मैंने राहिम को चत पर कपड़ा लगाने के लिए बेज दिया है गुड समराट करूपा संदेश मिल जाए तो मुझसे आकर मिलना ओके अंकल रेम चत पर कपड़ा लगागर वापस आ गया किसका फोन था प्रोफेसर पर बाकर अंकल का था कह रहे थे संदेश मिल जाए तो मुझसे आकर मिलना उधर यान में लगता राम रिम को मारा दियावास संदेश मिल गया है वै देखो उस कोटी की चत पर लाल कपड़ा लहरा रहा है गुड यान को कोटी के उपर ले चलो यान तेजी से उस कोटी के और बढ़ने लगा कुछ धेर बाद या राम की कोटी के उपर मनरा रहा था यान कोटी की छत बहुत छोटी है इस पर यान नहीं उतारा जा सकता तुम यान को छत्क्या और करीब ले चलो मैं छत पर कूच जाऊंगा यान सच्चे पांच मिटर उपर आगर ठहर गया यान का दर्वाजा कुलो यान का दर्वाजा खुल के नमबर तून ने नीचे सलांग लगा दी वेरा नीचे जाने का रास्ता फिर वैशाल दान चे सीड या उतरने लगा कुछ देरवाद वेराम रिम के सामने था उर्थी के बादूरो मेरा परणाम स्विकार करो ओ तुमी ओ पुलूटो वासी हाँ को तुमारे समराट में मारे लिए क्या संदेश बेजाए संदेश इस संद पत्तर में लिखाए आप खुद पढ़ ले राम संद पत्तर लेकर पढ़ने लगा मैं बहुत बिमार हूँ मेरी मौत का कोई ठीकाना नहीं मैं मनने से पहले किसी बादूरेबू दिमान इंसान को पुलूटो गरह का समराट बना देना चाता हूँ इसके लिए मैंने एक मुकाबले का आयोजन किया है मुकाबले में जो जीतेगा उसी को मैं अपना ताज सोपूँगा मुकाबला ठीक दस दिन बाद शुरूँगा उमिदे तुम दोनों मुकाबले में जुरूर आओगे समराट को रूपा बहुत कुब अपने सम्राठ से कहना हम मुकाबले में भाग लें जुरूर आएंगे दन्यवाल, सन पत्रिया पीछे पलूटो ग्रह तक पहुंचने का नक्षा बना हुआ है अब लोगों को वहां पहुंचने में कोई परिशान नहीं होगी और वाम तुमारे सवागत के लिए तेयार हैंगे अच्छा आप में मुझे इजाज़त दीजिए नमबर टू राम रिम से विद्या लेकर वापवस चत्र पहुंचा तो यान से किर्णों की एक सीडी उस तक पहुंच गई नमबर टू ने किर्णों की सीडी पर जैसे ही पैर रखा उन किर्णों ने उसे यान के दर्वाजे के और खिंच लिया पलग जपकते वह यान के भीतर था क्या रा नमबर टू मैंने राम रिम को संदेश दे दिया है और उन्होंने अमारे गरह पर आना सिविकार कर लिया है गुड तो अब अपने यान को वापस ले चलते हैं हाँ अब मारा काम खतम हो गया है इधर मुझे तो इस मुकाबले के पिछे कुछ गडबड गोटाला लगता है इसलिए तो मैंने हा कर दी लेकिन असलिएत का पता तो चलेगा पिलूटो गरह पहुंच कर ही चलो प्रोफिसर अंकल के पास चला जाए ठीक है चलो कुछ दिर बाद उनकी मोटर साहिल प्रोफिसर पर बाकर की प्रोग सेला की और उड़े जली जा रही थी राम भियागर प्रोफिसर अंकल ने प्लूटो गरह जाने के लिए हमें अपना यान ने दिया तो क्या होगा उन्होंने वैसा हम लोगों की साहता किये इस बार भी जुरूर करेंगे और माल उन्होंने यान देने से इनकार कर भी दिया तो हम कोई और रास्ता सोचेंगे एक गंटे बाद राम रिम प्रहुशाला के स्क्योर्टी इंचार्ज करनल राठोर के सामने खड़े थे मैं प्रोफिसर साब से मिलना उन्होंने इमें बुलाया है तुम लोग अंदर जा सकते हो प्रोफिसर साब अंदर तुमारा इंचार कर रहे है गाड उन्हें स्पेस रूम में पहुंचा दो गाड उन्हें स्पेस रूम में पहुंचा कर वापस लोड गया क्या तुम्हें सिम्राट का रूपा का संदेश मिल गया जिया संदेश इस सवन पत्तर में लिखाए आप भी पढ़ लीजिए पुरा अफिसर पर बाकर ने पुरा संदेश पढ़ डाला बकवास मुझे तो यह संदेश कर उपा की कोई चाल लगती है कुछ भी अंकल हमने तो आंकर दिये क्यों क्या तुम लब मुकाबला जीतकर पुलूटो गरेगा समराट बनना चाते हो यह बात ने अंकल हम इस मुकाबले में सेविस ले जा रहे हैं क्योंकि वहां मारा मुकाबला अंत्रिक से अतियंद खतरनाक और दूस्ट इंचानों से होगा और उने मारकर हमें बहुत खुशी होगी यह बात है तो जुरूर जाओ पर उस्या रहना मुझे इस मुकाबले के पिछे किसी सडियंतर की बूह आ रही है आप सिंताने के अंकल हम सावदान रहेंगे कब रवाना होना चाते हो मुकाबले में समय से पहले पहुँचने के लिए मैं आज ही रवाना होना पड़ेगा ठीक है मेरा इंत्रिक्षियान बाज उडान बरने के लिए बिल्कुल तयार खड़ाए तुम्हें अपनी और से जो तयारी करनी है करके किसी समय यहां आ जाओ ठीक अंकल अब हम चलते हैं और कुछ समय बाद जब राम रिम तयारी करके प्रोफेसर की प्रियोग साला में दुबारा पहुँचे तो प्रोफेसर पर बाकर उन्हें लेकर एक विशाल होल में पहुँचे नमबर नाइन बाज उडान बने के लिए तयारे तुमने सब चेक कर लिया है ना? येस सर यानि तुम तोनों को यान का कंट्रोल सिस्टम समझा दूँ चलो इसका सिस्टम अरजुन यान से कुछ अलग है अरजुन यान के बारे में जाने के लिए पड़े हैली पुचल तारा ये कौमिस आपको प्लेलिस्ट में राम रिम के फोल्टर में मिल जाएगी तो पढ़ते हैं अंकल ये तो अरजुन से बहुत चोटा है हाँ चोटा जुरूर है पर खुबिया इसमें उससे कहीं जादा है तेनों यान के अंदर पहुँचे मेरा ये बाज अंतरीश में दुस्मन पर इस तरह जबड़ता है जैसे आकास में बाज दूसरे परिंदों पर जबड़ता है इसकी खुबी है कि ये शुरे के परकास से चलता है और इसे एक व्यक्ति भी कंट्रोल कर सकता है इसकी अधिक्तम रफ्तार दो लाग किलोमेटर परती घंटा है ओ माई गोड इसकी रफ्तार तो अरजुन से बहुत तेज है तुम लोग अरजुन को कंट्रोल कर चुके हो इसलिए इसे कंट्रोल करने में तुमें कोई विशेश परेशानी नहीं होगी आप चिंता नेकर अंकल कोई परेशानी हुई भी तो हम संबाल लेंगे तबी सर बाजुरान के लिए बिल्कुल तेयार है आप बिन नीचे आ जाए ओके नमबर नाइन अच्छा तो मैं चलता हूँ स्टोर में तुम लोगों के मतलब के सारे थियार रखे हैं जोरुत पड़े तो निकाल लेना ठीक है अच्छा अंकल जिनकी रही तो फिर मिलेंगे कितने बादूरें यह दोनों खत्रों से खेलने में इन्हें जराशी भी इचक नहीं होती प्रोफिसर परबाकर कंट्रोल रूम में पहुंचे चत अटादो नमबर नाइन येस सर हेलो राम और रहिम तुम लग तैयार होने मैं स्टार्टर पुष करने जा रहा हूँ हम तैयार एंकल प्रोफिसर परबाकर ने स्टार्टर पुष किया यान के नीचे जोरदाद दमाका हुआ और अस्टििर की दरव पर उठने लगा धड़ाओं गुड़बगुड़बगश और कुछ इंपलबाद बाज पुष के वाईं मंडल को पार करता हूआ अंतरिश में प्रवेश कर गया यादरहिम हमने बिल्बो इसी तरह है लिपुछल तारे की यातरा की थी हाँ याद अभिया उसी याद यात्रा को तो मैं जिन्दी में कभी नहीं भूल सकता उसी समय सक्रीन पर प्रोफेसर प्रबाकर का चेहरा उगरा क्यों रामियान की मशीन दी सही काम कर रही है ने जी आंकल कहने के साथ इस सक्रीन से प्रोफेसर प्रबाकर का चेहरा अद्रसे हो गया था और अंत्रिक्स का अद्रसे दिखाई देने लगा फिर एक लंबा सफरते करता वाबाज बिना किसी प्रेशानी के पुलूटो गर्या की दर्ती पर पहुंच गया मैं अपने सिमराट की और से पुलूटो गर्या पर तुम दोनों का सवागत करता हूं क्या हम आपका प्रेशे जान सकते हैं सिर्माण मैं यहागा मऄमंत्री मारकोस हूँ क्या मुकाबले में भाग लेने वाले लोग आचुके हैं हाँ बस तुम दोनों का इंतिजारत हो रहा था उसी समय एर कार उनके करीब आकर रुकी कार में बैठो मियासे सिदे उस जगह चलेंगे जाम मुकाबला होना है यानि कि सिदे मैदान के जंग में हाँ उन लोगों के बैठते ही वे कार हेलिकोप्टर की तरह उठी और एक और चल दी वाँ आपका गरह तो बहुत सुन्दर है हाँ चाओ तो मुकाबला जीतकर तुम दोनों इस गरह के समराट बन सकते हो एक गंटे बाद कार एक विशाल मैदान में जाकर उतरी तो यह वे छोक्रे जो परत्वी से हमारा मुकाबला करने आए है इनके तो भी दूद के दात भी नी टूटे होंगे यह वे लोग कोन है वे और विब बिन गरों के वाची हैं इस मुकाबले में बाग ले रहे हैं चोलो मैं तुम दोनों का परिचे इन सबसे करा दूँ हमारा परिचे देते समय इन लोगों को यह जरू समझा देजिएगा कि यह मैं बच्चा समझें ही भूलने करे हमने बड़े-बड़े सुर्मा को दूल चटा दिये जरू कह दूँगा मुकाबले में बाग ले रे बादुरों मैं जानता हूं कि मुकाबला सुरू होने से पहले तुम लोगे एक दूसरे को अच्छी तरह जान लो सबसे पहले मैं परिचे इन दो बादुरों का आप से परिचे कराता हूं यह राम और यह रहीम है इन से मुकाबला करते समयने बच्चा समझ कर इनकी ताकत को कम समझने की भूल मत करना इनकी ताकत का अंताजा तुम लोग इसी बात से लगा सकते हो कि इन्हें इस मुकाबले में खास तोर पर बुलाया गया है हमारा सूपर कम्पूटर इन्हें प्लूटो ग्रेगी राजगदी का सबसे बड़ा दावेदार मान रहे तो फिर इन्हें चोकरा कहना मेरी भूल थी इसका मतलब हमसे इन से काफी होश्या रहना पड़ेगा ग्राजगदी के दूसरे दावेदार डाक्टर बसाको यह एक मानतम वैगैनिक है अपनी वैगैनिक सकती के बल पर यह चेयर गुरो के समराट है दोस्तों मैं यहां पूरी तेयरी से आया हूँ आप लोग मुझे यहां का समराट बनने से रोक नहीं पाएंगे यह तो समय बताएगा डाक्टर बसाको फिलाल परी चेही गाड़ी आगे बढ़ने दो यह ठीक है रहा डाक्टर बसाको इनसे मिलाई यह मिस्टर स्ट्राकर यह कांगो गरे के समराट है इने इस मुकाबले का तीसरा दावेदार माना गया है धन्यवाद यह कारगो आकास गंगा का सबसे खतरनाक लुटे रहा इसे गरे का समराट बने की इसकी सबसे बड़ी तमना थी हमने इसे अपनी तमना पूरी करने का मुका दिया है मैं इस मुके को अरगीज आच्छे नहीं जाने दूँगा यहांगा समराट मैं ही बनूँगा अब मैं तुम लोगों को उस शक्ति से मिलाता हूं जिसे बर्मान की नागिन का जाता है यह वै नागिन इसका नाम रूसी है यह एकमो गराय की मारानी है इसे नागिन गल्त नहीं का जो गया है यह नागिन की इतरह जैरीली और लोमडी की तरह चला गए इससे सावदान रहना हिश इश इश मेरी तारिफ करने का बहुत बहुत शुक्रिया मामंत्री मार्कोस इन से मिलो यह है मिस्टर गंबोली एक वर्ष पहले है माईडो ग्रह के सेनाप्ती थे पर अब अपनी सक्ति के बल पर वागे सम्राट बंज गए हैं यह है होर्स बेजान ग्रह का बागी सेनाप्ती एक आवरा ग्रह पर यह लगातार अपनी सक्ति बढ़ाता जा रहा है और यह एस मुकाबले का अंतिम दाविदार यह एक पैसे वर अत्यारा है इसका नाम है पावलो अब तक तीन सो सेदी अत्याय कर चुका है परिश्य तो हो गया अब सुनो मारे सूपर कम्पूर्टर के मुकाबले का जो ड्रॉर निकला है उसके अनुसार राम देंगा मुकाबला कार्गो से डाक्टर बसाको का गंबोली से स्ट्राकर का रूसी से और होर्स का पावलो से मुकाबला होगा इस मुकाबल में हर वैक्ति अपने साथ दो साइक रख सकता है साइकों के अलाव कोई किसी साहता नहीं करेगा मुकाबले में जीत उसी समय माने जाएगी जब सामने वाला पर्दितवंदी मर जाएगा और मुकाबला तब तक जारी रहेगा जब तक की राजगर्दी का दावेदर नहीं चुन लिया जाता अब मुकाबला शुरू किया जाए एक मिन्ट रुके माम तरी मारकोस इतनी जल्दी भी क्या है मुकाबला शुरू करने से पहले हम समराट करूपा से मिलना चाते है समराट की आलत ऐसी नहीं है कि वह तुम लोगों से मुलागात कर सके दोस्तों मारा मेजमान बीमार है हमें एक बार चलकर उसका अलचाल जुरू पूछना चाहिए कहिए आप लोगों की क्या राय है तुम ठीक कह रहे हो हमें समराट करूपा से जुरू मिलना चाहिए हाँ जुरू मिलना चाहिए हाँ मेरी राय भी आई है ठीक है मैं समराट के डोक्टर से बात करता हूँ अगर उन्होंने इजाज़त दे दी तो तुम लोगों की मलाकात समराट से करा दी जाएगी वरना फिर मजबूरी है महमंतिर मार्कोस ने सूपरकार में पहुंच कर समराट कर उपास से संपर्ख स्थावित किया समराट मुकाबले में बाग लेने वाले सूर्मा एक बार आप से मिलने की जिद कर रहे है तुम किस मर्च की दवाव मारकोस सुनो किसी तरह उन लोगों को मैं पूरी कोशी कर चुका हूँ समराट लेकिन वह लोग जिद पर अड़े हुए है और मेरा बार बार इंकार करना उन लोगों को सक में डाल सकता है ठीक है तो ले आउने मेरे पास जो आड़ गया महमतरी पुने राम रेम आदियों के इस पास पहुंचा मुझे परसंता दोस्तों की डोक्टर ने समराट से मिलने की इजाज़त दे दिये बादे गंटे बाद वे लोग समराट के रुपा के सामने थे दोस्तों समराट की आलत ऐसी नहीं है कि यह ज़्यादा बोल सके इसलिए मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि इने ज़्यादा बोलने पर मजबूर ने करे ऐसा ही होगा डोक्टर अपने गरहे पर मैं तुम लोगों का सवागत करता हूँ आप ज़्यादा नहीं बोले समराट हम सिर्फ आपके दर्सन करना चाते थे जो कि हमने कर लिये अब हम चलते हैं जान चुटी सब लोग समराट कर उपा गए सनकत से बार आगे जी हाँ हमने आज तक इतना सुन्दर मैल नहीं देखा लगता हिने कुछ सक हो गया है सब लोग पुने मैदान में आ गए राम बया मेरे आत्पेरों में कुछ ज़्यादा ही खुजली हो रही है इसलिए फारमों से मुझे ही निपटने दो ठीक है फिर तुम्ही उससे निपट लो कुछ देर बाद महमन्तिर मारकोस ने अरी जंडी दिखा कर मुकाबला शुरू करने का इसारा किया इसी के साथ में पुलूटों गरह पर पहुंचे आठ सक्ति साली लोग आपस में बिढ़ गए हाहा पर तो यह चोकरे तु जयादा देर तक मेरा मुकाबला नहीं कर पाएगा यहीं तो मुझे भी देखना कि अंत्रीक शाल लोटे रहा कितनी देर तक मेरा मुकाबला करपाता है मेरा नाम डाक्टर बसाकोय गंबोली तुझे तो मैं केड़े की तरह मसल का रख दूँगा तुझे अपनी सक्ति पर बड़ा नाज है लेकिन आज मैं तेरी सक्ति को चूर सूर करके रख दूँगा मुझे बर्माड की नागिन का जाता है मेरा गाटा पानी भी नहीं मांता और मैं नागिन का जैर उतारना अची तरह से जानता हूँ मन नहीं के लिए तेयार हो जाओर्स तुम मेरा तीन सो दस्वा सिकार बनने जा रहा है फिर लालतों के जैन के खायर मना आत्यार है उदर उफ एक और जटका मैं के लाइस से मुकाबला नहीं कर पाऊंगा उसने फोरन अपने साइको क्यों आवाज लगाई हाड़ी जुड़ी में रिसायता करो हा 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 फार्गो यह काम तुझे पहले ही कर लेना चाहिता अब तो तुझे कोई नहीं बचा पाएगा तबी गबराना मत बहुत समा गये हैं इन किर्णों से मेरा कुछ नहीं बिगडने बचाने वाला फार्गो के साइको को मैदान में आते देख राम भी मैदान में खुद पड़ा तुम दोनों के ऐसी कि तैसी उफ आ हा हा तो तू फिर के लाद रहे गया फार्गो अब किसको सायता के लिए बुलाएगा अब मैं नहीं तू सायता के लिए पुकारेगा तो दोस्ते है कॉमिक्स नहीं पर समापत होती है और इसका अगला पार्ट है एक रात का सम्राट, क्या रेम फार्गों को मार सका, मुकाबला किसने जीता, पुलोटो गर्या का सम्राट कौन बन सका, क्या सम्राट का रुपा समस्त बर्मान का सम्राट बन सका, तो इसका अगले कोंग से मिलेगा एक रात का समराठ में तो मिलते हैं इस कॉमिक्स में